हेलो एवरिवन आज बनाएंगे अचारी पनीर अचारी पनीर बनाने के लिए मैंने 150 ग्राम प्याज लिये हैं प्याज को छील के बारी काट लेंगे दो हरे मिर्च बीच में से चील लेंगे या बारी काट लेंगे 135 ग्राम टमाटर साप पानी से धोके बारी काट लेंगे कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पे हलका गरम करेंगे इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच से थोड़ा सा कम तेल लगबग 50 ऐमल तेल है ये तेल को हलका धुआ निकलने तक गरम कर लेंगे तेल में से हलका धुआ निकलने लगा है, गैस फ्लेम बंद कर देंगे, तेल को हलका ठंडा होने देंगे, तेल हलका ठंडा हो गया है, गैस फ्लेम ओन कर दी है, मैंने लोटू मीडियम पर की हुई है, इसमें डालेंगी एक बड़ी इलाइची, इलाइची को मैंने बीच में से तोड़ लिया है, एक तेजप मेधी दाना, चोथाइ छोटी चम्मच कलाउन जी, सभी मसालों को चटक ने देगे, सभी मसाले चटक गए हैं, कटे हुए प्याज और हरी मिर्च डालेंगे, हरी मिर्च को मैंने बीच में से कट लगा लिया है चला देंगे प्याज को भून लेंगे, बीच बीच में चलाते रहेंगे प्याज भून गए है, प्याज का कलर चेंज हो गया है कटे हुई टमाटर डालेंगे थोड़ा सा पानी डालेंगे, 14 चोटी चमच हल दी, 1 चोटी चमच फिसी हुई लाल मिर्च, देगे मिर्च भी है मैंने, ये तीक होती है, पिसा धनिया नमक का डालें गे सवादानुसा मैंने एक छोटी चम्मत सी थोड़ा सा कम नमक लिया है चला देंगे मसाले को तब तक भूनें गे जब तक मसाला साइडों से तेल न होड़ा डालेंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, मसाला भून गया है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है, इसमें डालेंगे 200 ग्राम पनीर, थोड़ा सा आम का अचार डालेंगे, अचार के मैंने छुटे टुकुडे कर लिये हैं, एक कप पानी डालेंगे, चला देंगे, पनीर को पकने देंगे थोड़ देर के लिए, बीच-पीच में चला देंगे, पनीर को तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाया है, बीच में दो बार चला दिया था, अचारी पनीर बन गया है, गैस फ्लेम बन कर देंगे, अगर आपको अचारी पनीर की ये रेसिपी प पसंद आई है वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किजीए